हालो और वेलकम दोस्तों डुफाइमिट इंजिनेरिंग आज का वीडियो वाखी बड़ा कमाल का होने वाला है और साथी साथ बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाला है बहुत इंपोर्टेंट क्यों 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 कि भाई टॉपिक है शिफ्ट रिडियूस पार्सर क्या होता है यह parsing कैसे करता है, shift क्या होता है, reduce क्या होता है, example के साथ पूरा illustrate करो, तो यह जितने भी सवाल हैं दोस्तों, जो अभी मैंने बता है, यह बड़े ही popular, बड़े ही famous सवाल है, जो कि examiner पूछता है exam के अंदर, कि भाई बता और बड़े heavy weightage marks के साथ पूछता है, तो भाई अग आपको उन questions में, उन सवालों में, तो भाई आप एकदम सही जगा पे आ गए हो, सही जगा पे पहुझ गए हो, यहाँ पे सिर्फ आपको अभी एक काम करना है, कि इस वीडियो के अंतिन सेकेंड तक मेरे साथ बने रहना है, और बोड की तरफ ध्यान देना है, और जो मैं ब प्डाउन है या बॉटम अप है, तो भाई यह शिफ्ट रिदिस पार्सर की जो बेसिक टेकनिक है, बड़ बॉटम अप पार्सिंग, एक सिंपल सा एक एक जामपल के साथ बताता हूं, मान लीजी यह सारे आपके टर्मिनल्स है, तो यहाँ पे बॉटम लाइन में आपके स इस तरीके से हम बॉटम लाइन से ऊपर तक जा रहे हैं, इस तरीके से बॉटम अप अप्रोच जो है, हमारा यह पार्सिंग टेकनिक फॉलो करता है, एक और चीज जो गौर करने लाइक है, शिफ्ट रिदिस पार्सर में, वो है यह दो शब्द, शिफ्ट अन रिदिस, यह वो दो बहुत थी important actions है, जो मैंने आपे mention कि है, shift and reduce, अभी इनका meaning समझते हैं, कि यह आफिर है क्या, बराबर, तो भाई shift का मतलब क्या होता है, what do you mean by shift, push the current input symbol to stack, तो यहाँ पर भाई यह सबसे पहली एक बात तो है, हमें stack लगने वाला है, stack जो data structure है, वो हमारे काम आने वा उन्हें हमें क्या करते जाना है, push करते जाना है onto the stack, अब यह current input symbol का मतलब क्या है, कि certain pointer होगा, जो कि आपके input string को traverse करेगा from left to right, तो अभी initially, जो आपका pointer, जिस input symbol को point कर रहा है, उस symbol को आपको push करना है stack की उपर, that is nothing but shift operation in simple words, बराबर, यह होगा shift action, आगे बढ़ते है, reduce की उ करना है, जो भी symbol आपको दिख रहे हैं, उनको replace करना है non-terminal, simple सी भाचा में बताओ, अगर आपको यह production rule दिख रहा है, okay, production rule का यह RHS है, और यह LHS है, right hand side, left hand side, तो आपको simply क्या करना होता है, कि अगर आपको यहाँ पे इस तरीके से, इस production का right hand side दिख रहा है, तो आप उसे replace कर सकते हो, by the left hand side of the production, that's it, simple तरीके से, तो यहाँ पे इस definition के according, यह मेरा symbol है, और यह मेरा non-terminal है, बराबर, तो अभी मैं क्या करने वाला हूँ, इस symbol को replace करने वाला हूँ, by the non-terminal, that is what we are trying to say, we are reducing, मतलब हम उल्टा जा रहे हैं, we are going reverse flow, कि जो production का actual flow है, उसके reverse में हम जा र रहे हैं, that means we are trying to reduce it, बराबर, तो हमने उसे reduce कि, that is the operation called as a reduce, तो अभी तो भाईया, इससे समझ लिए हमने by the formal definition, बराबर, अभी अपनी गाड़ी तो बिना example के आगे बढ़ती नहीं है, तो भाई, example के साथ, मैं आपको बताता हूँ, shift और reduce operation कैसे perform होते हैं, एक simple version of the parsing table, मैं आपके सामने आपे अभी construct करने वाला हूँ, बराबर, और उसके through, यह जो दो actions है, उनको बहुत अच्छी तरीकी से detail मैं भी समझने कोशिश करेंगे, तो एक example grammar मैंने आपे consider किया हुआ है, जहाँ पे आपका जो E है, capital E जो आपको दिख रहा है, that is nothing but your non-terminal, और यह जो grammar input string में लेता हूँ, जो की है A plus B, यह input string में consider कर रहा हूँ, बराबर, अब इसमें shift और reduce operation कैसे perform होंगे, उसको अभी देखते हैं, उसे अभी समझते हैं, उसे अभी यहाँ पे पूरा detailed manner में देखते हैं, ठीक है, तो भाई, यहाँ पे तीन sectors है, let's start, यह एक stack है, यहाँ पे जो top of the stack है, वो dollar contain करता है, initially, बराबर तो dollar यहाँ पे होगा, दूसरी बात, यहाँ पे मेरा A plus B, यह input string है, क्या इतना ही लिखके हमें रुखना है, नहीं, और लिखना है, क्या लिखना है, dollar, every input string should end with dollar symbol, every input string should and should, हमेशा, it should end with the dollar symbol, ठीक है, अब यहाँ पे मेरा यह सब कुछ यहाँ पे आपको दिख रहा है, अब initially मेरा जो pointer है, वो point कर रहा है, terminal A को, बराबर, because we have to traverse it from left to right, in this direction, बराबर, तो starting symbol तो यह हो गया, अब यह pointer इस terminal को या इस symbol को point कर रहा है, तो इसे हम बोलेंगे current input symbol, now I hope you are able to relate the things, बराबर, current input symbol अभी मेरा A है, अब मुझे उसे क्या करन है, push करना है, that's it, और उसके लिए मुझे जो operation होता है, that is nothing but shift, it is itself a shift, बराबर, तो मैं क्या करूँगा, shift करूँगा, और जो current मेरा symbol है, यानि कि A, उसे मुझे shift करना है, बराबर,